Hello everyone, this is Anmol. तो रिसेंटली एक अपडेट आई है प्रिंस एडवर्ड आइलैंड की तरफ से। जो अटलांटिक इमिग्रेशन प्रोग्राम है वो अटलांटिक कनाडा में है, जैसे ही प्रिंस एडवर्ड आइलैंड हो गया, नोवा स्कोशिया हो गया, न्यू ब्रंसविक हो गया, न्यू फाउंडलैंड हो गया। इसमें एक प्रोग्राम है AIP प्रोग्राम। चाहे इसको सभी परमानेंट कहते हैं, बट एक चीज़ काफ़ी हमें ध्यान में रखनी पड़ती है कि प्रोग्राम परमानेंट हो सकता है, बट उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो हमेशा चेंज होती रहेंगी। उन्होंने रिसेंटली ये मेंशन करा है उनकी वेबसाइट के ऊपर कि जो ट्रक ड्राइवर्स हैं, सेल्स एंड सर्विस वाले जो नॉक कोड्स आते हैं वो एलिजिबल नहीं है इंडोर्समेंट के लिए। अटलांटिक इमिग्रेशन प्रोग्राम में पहला स्टेप होता है कि आपका एम्प्लॉयर आपकी इंडोर्समेंट अप्लाई करता है। एंड उन्होंने ये भी मेंशन करा है कि जो एम्प्लॉयर्स हैं प्लीज़ इस चीज़ को कंसिडर करें कि कैंडिडेट्स को इंडोर्समेंट नहीं मिल सकती अगर वो ये नॉक कोड्स में फाइल लगा रहे हैं। तो प्रोग्राम चाहे परमानेंट था, बट इसके जो चेंजेस हैं वो काफ़ी इफेक्ट करेंगे। ये जो नोवा स्कोशिया है उसने AIP प्रोग्राम में फूड सर्विस सुपरवाइजर को रिमूव करा था एंड ट्रक ड्राइवर्स को रिमूव करा था। ऐसा क्यों कर रहे हैं? इसके पीछे बहुत ज़्यादा रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है कि उन्होंने कुछ फाइंड करा हो एप्लीकेशंस में कि ऐसा करके कुछ लोग इस तरीके से मिसरिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं या नंबर ऑफ एप्लीकेशंस इसी में ही ज़्यादा दिख रही हैं, तो ये नॉक कोड्स को उन्होंने बेसिकली रिमूव करा है। एंड हमारे इंडिया के लोग ज़्यादातर इन्हीं फील्ड में काम करते हैं, जैसे सेल्स हो गया, रिटेल हो गया, फूड हो गया, रेस्टोरेंट्स में काम हो गया, ट्रक ड्राइविंग हो गया। तो बेसिकली हम सभी के ऊपर इस चीज़ का इफेक्ट पड़ रहा है। बट इसमें एक चीज़ काफ़ी क्लियर है कि जिन नॉक कोड्स को वो हाईलाइट कर रहे हैं, प्रायोरिटी दे रहे हैं, अगर उसमें आपकी जॉब लग सकती है तो काफ़ी आपके लिए सही ऑप्शन रहेगी। जैसे उन्होंने हाईलाइट करा है चाइल्ड केयर, हेल्थ केयर, तो अगर इसके रिगार्डिंग आप एक्सपीरियंस गेन कर सकते हो, नॉलेज आपको है, इसमें आपकी जॉब लग जाए तो काफ़ी आपके लिए सही ऑप्शन रहेगा। मेरी एक फ्रेंड थी, उसने भाई नोवा स्कोशिया आना था, उसको AIP में जॉब ऑफर मिल रहा था। AIP एक कंपनी थी, डेजिग्नेटेड थी, वो उनको AIP के सारे पेपर्स देने के लिए रेडी थे। क्यों? क्योंकि वो हेल्थ केयर में काम कर रही थी। उन्होंने खुद ही इंटरव्यू में क्लियर कर दिया था कि हाँ भाई हम आपको पूरे पेपर्स दे देंगे, राइट अवे आपकी फाइल लगा देंगे। जिसमें नंबर ऑफ एप्लीकेशन ज़्यादा होंगी उसी में कंपटीशन होगा एंड हो सकता है कि उसका प्रोसेसिंग टाइम भी थोड़ा सा ज़्यादा हो, क्योंकि आज के टाइम में हर एक बंदा कन्फ्यूज़ है कि उसको कहाँ पे मूव करना चाहिए। तो मैं नोवा स्कोशिया आया था मई में 2023 में। उस टाइम भाई सिचुएशन बड़ी ही अलग होती थी। जब भी मैं इंडीड पे जॉब्स देखता था काफ़ी ऑप्शंस मिलती थी, काफ़ी लोग जो अपनी PR के लिए काम कर रहे हैं वो जॉब नहीं छोड़ रहे, है ना। तो काफ़ी केसेस हो सकती हैं। तो इस टाइम मैं आपको कहूँगा कि अगर आपका कोई भी डाउट होता है आप IRCC से कंटेक्ट करो, अगर या कोई लाइसेंस्ड कंसल्टेंट से बात कर सकते हो। बट मैंने पहले भी बोला है कि कंसल्टेंट आपको बता सकता है कि आपके लिए कौन सा PR प्रोग्राम सही है। उनके पास कोई पावर नहीं होती कि किसी रूल को, किसी रिक्वायरमेंट को वो चेंज कर दें, वो इमिग्रेशन के ऊपर है। तो आप अपनी तरफ से अपना बेस्ट ट्राई करो उन फील्ड में जाने का जिसकी डिमांड ज़्यादा है या जिसको इमिग्रेशन ज़्यादा टारगेट कर रही है। जो AIP में ये चेंज आया है, कुछ दोस्त थे जो प्रिंस एडवर्ड आइलैंड मूव हुए थे, उनका एक महीना ही रह चुका था फाइल लगाने वाला एंड एंड उनको ये फेस करना पड़ा। ऐसी सिचुएशन में भाई कोई भी बंदा गिव अप करना चाहेगा, क्योंकि आप इतने टाइम से वेट कर रहे थे कि भाई एक महीने के बाद मैं एलिजिबल हो जाऊंगा, मैं फाइल लगा दूंगा, एंड फिर इमिग्रेशन कहती है कि ऐसा करके भाई ये तो एलिजिबल ही नहीं है। तो जो न्यू कमर्स हैं, मैंने पहले अपनी बाकी वीडियोस में भी यही क्लियर करा था कि अपनी प्रोविंस एंड अपना कोर्स उसी हिसाब से लो। एंड हेल्थ केयर में अगर आप थोड़ा सा सर्च करने की कोशिश करोगे आपको जॉब ऑप्शन दिखेंगी। तो बट उसमें एक चीज़ ध्यान में रखना, जो Canada की वेबसाइट है वहाँ के नॉक कोड्स चेक कर लेना कि कौन कौन से एलिजिबल आती हैं, क्योंकि हेल्थ केयर में भी काफ़ी कैटेगरीज आ जाती हैं। उन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। बट Prince Edward Island का जो दूसरा प्रोग्राम था उसका स्कोर काफ़ी हाई है एंड फिर सभी AIP को ही देख रहे थे कि जो डेजिग्नेटेड एम्प्लॉयर है उनके पास चले जाते हैं। तो सिचुएशन थोड़ी सी और डिफिकल्ट हो रही है, जैसे कि एक्सप्रेस एंट्री का स्कोर हाई है, कुछ नॉक कोड्स को टारगेट ही नहीं कर रहे या लिस्ट में से रिमूव कर दिया। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि आपको काफ़ी ध्यान से चलना पड़ेगा एंड uh, काफ़ी लिमिटेड आपके पास टाइम है एंड अपना टाइम वेस्ट मत करो। अगर आप ऐसी सिचुएशन में हो कि आप Prince Edward Island गए थे, आपको वर्क परमिट पे एक साल हो चुका था एंड आपको पता लगा कि आप एलिजिबल ही नहीं हो, जो बाकी प्रोविंसेस हैं अगर कोई एम्प्लॉयर आपकी राइट अवे फाइल लगाने को तैयार है, आपका experience वैलिड है, तो उनसे बात करके देखो, हो सकता है कि आपको उस तरीके से सोल्यूशन मिल जाए, या अगर आपका experience हेल्प कर सकता है दूसरे फील्ड में जॉब लेने के लिए, वो भी आपके लिए सही ऑप्शन रहेगी। बट अगेन आप अपनी रिक्वायरमेंट्स को चेक करना, मैं हमेशा आपके साथ अपनी नॉलेज एंड experience को शेयर कर सकता हूँ, डिसीजन भाई आपका ही रहेगा, ठीक है। सोचा कि मैं आपको थोड़ा अवेयर कर दूं कि भाई वहाँ पे ये चेंज आया है, अगर आप वहाँ पे मूव होने का सोच रहे थे तो उसको जरूर कंसिडर करना। बाकी आपका क्या ओपिनियन है, अगर आपको कुछ और पता है इसके रिगार्डिंग, प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डिस्कस करो ताकि बाकियों के भी हेल्प हो सके। तो इतना ही था आज की वीडियो में, तो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।